ब्रह्मांड ही सब कुछ है समय, स्पेस और मैटर सब कुछ इसी में समाहित है हमारी प्रित्वी इस ब्रह्मांड में चट्टान का घूमता हुआ एक कड़ भर है जो हमारी मिलकीवे गैलक्सी में मौजूद 200 अरपतारों में से एक काचक कर काट रही है ये विशाल सनरचना 90 अरप प्रकास वर्स की दूरी में फैले आकास गंगाओं के सागर में सिर्फ एक भूंत के समान है ये हमारा घर है, हमारी प्रित्वी, सुख सोविदाओं से भरपूर एक आराम दायग्र एक बार रोज मर्रा के कामा को छोड़ आसमान को देखिए, क्या दिखाई देता है आसमान में फैली एक विशाल काली चादर में टिम्टे माते हुए तारे, कितने खूप सूरत लग रहे हैं रात में हम जिन तारों को देख पाते हैं, वो सब हमारी मिलकीवे गैलक्सी के एक छोटे से पैच के तारे हैं हमारी गैलक्सी में हम यहां रहते हैं, और रात के समय में हमें सिर्फ इस छोटी सी जगए के तारे दिखाई देते हैं कितनी विशाल है हमारी गेलक्सी लेकिन क्या ब्रह्मान के सापेक्ष में हमारी गेलक्सी का कोई अस्तित्व है चोर तक का सफर करेंगे तो अपनी शीट बैल्ट बांध लीजिए क्योंकि हमारा ये सफर बहुती रोमांचको और खत्रों से भरा होने वाला है तो चलिए प्रित्वी की सता से ओडान भरते हैं और ब्रह्मान के आखरी छोर की ओर चलते हैं जैसे जैसे हम प्रित्वी की सता से उपर उठते जा रहे हैं वैसे वैसे हमें प्रित्वी की सता ब्लू स्फेर की तरह दिखने लगी है ये है International Space Station इंसानों द्वारा इस्पेस में बनाई गई सबसे बड़ी चीज ये 27,580 किलोमीटर प्रति गंटे की रफतार से प्रिथवी के चकर काट रहा है जो की प्रिथवी की सता से लगबग 400 किलोमीटर उपर है और ये 24 गंटे में लगबग 16 बार प्रिथवी के चारों और घूम जाता है जैसे ही हम International Space Station से और उपर जाते हैं तो हमें इंसानों द्वारा बनाई गई कुछ और चीज़े दिखाई देती है सैटेलाइट्स अंतरिच में इंसानों द्वारा भेजी गई हजारों सैटेलाइट्स प्रिथवी का चक्कर काट रही है सैटेलाइट्स का अंतरिच में एक जाल सा बिचा हुआ है चलिए और उपर चलते हैं इतने उपर से प्रिथवी का नजारा तो देखिए कितना खूब सुरत लग रहा है हमारा ये नील अगरा वैल हम पहुँच चुके हैं चांद के पास हमसे पहले यहां पर 12 एस्ट्रोनॉट्स आ चुके हैं जिन में नील आमस्टॉंग पहले व्यक्ती थे जो इसकी सत्य पर उत्रे थे और उनके पैरों के निसान आज भी चांद की सत्य पर देखे जा सकते हैं चांद पर कोई वाई मंडल नहीं है इस वज़े से ये निसान सद्यों तक ऐसे ही बने रहेंगे हम अभी अपने घर से लगबग 4 लाग किलोमीटर दूर हैं और चंद्रमा से हमारा ग्रह कुछ इस तरह का दिखाई देता है ऐसा लग रहा है जैसे अंत्रिच में एक ब्लू मार्बल रखी हो चांद की सत्य एक बैटल फिल्ड की तरह लग रही है जिसने पिछले अर्बों सालों से कॉमेट्स और एस्टरोइड्स की मार को जहला है चांद का कोई वाई मंडल नहीं है जो की कॉमेट्स या एस्टरोइड्स को स्पेस में ही जला दे सौभाग्या से हमारे प्रित्वी का वाई मंडल है जो हमें स्पेस से आने वाले खतरों से बचाता है चलिए अंतरिच में एक लंबी छलांग लगाते हैं ये है हमारे सौर मंडल का सबसे चमकीला ग्रह वीनस इसको प्रित्वी की छोटी बहन बोला जाता है क्योंकि ये प्रित्वी की ही तरह रौकी प्लानेट है जिसकी ग्रैवटी लगबग प्रित्वी के ही समान है लेकिन ये ग्रह एक नर्क की तरह है क्योंकि इस पर होती है भयंकर बारिस पानी की नहीं बल की एसिड की इसके atmosphere में जो बादल दिखाई दे रहे हैं वो sulfuric acid के हैं हमारे सौर मंडल में सिर्फ Venus ही एक मात्र ऐसा ग्रह है जिस पर सबसे ज़्यादा green house effect होता है सूर की गर्मी इस पर आती तो है लेकिन वापस नहीं जा पाती जिस वज़े से heat इसके atmosphere के अंदर trap होकर रह जाती है यही कारण है कि सुक्र ग्रह हमारे सौर मंडल का सबसे गर्म ग्रह है जिसका तापमान 455 degrees Celsius है इसकी सतर पर काफी मात्रा मजवाला मुखी मौझी मौझी हैं जो इस ग्रह को और ज़्यादा खतरनाक बनाते हैं इस angry planet पर कुछ भी survive नहीं कर सकता चलिए अपनी जर्णी को और आगे बढ़ाते हैं यह है सूर के सबसे पास मौझूद ग्रह मरकरी इस ग्रह की धर्ती हमारे चंद्रमा जैसी नजर आती है जिस पर बड़े बड़े गड़े मौझूद है इस ग्रह के दिन और रात के temperature में बहुत ज़्यादा difference है रात के समय में इसका तापमान माइनस 170 डिगरी Celsius पहुँच जाता है तो दिन के समय में 400 डिगरी Celsius को भी पार कर जाता है चलिए आगे बढ़ते हैं यह है हमारा भगवान यही है जो अपनी उर्जा से प्रिथवी पर जीवन को चला रहा है अगर ये न होता तो हम न होते प्रिथवी से लगबग 150 मिलियन किलोमीटर दूर मौझूद ये तारा इतना बड़ा है कि इसमें लाखों प्रिथवियां समा जाएं सूरे इतना भारी है कि इसकी ग्रेविटी पूरे सॉलर सिस्टम को कंट्रॉल कर रही है इससे निकलने वाली लप्टाएं इतनी बड़ी होती हैं कि सूरे की सतय से हजारों किलोमीटर ऊपर तक चली जाती हैं चलिए अपनी यात्रा को आगे बढ़ाते हैं ये है प्रित्वी का सबसे नजदी की ग्रह मंगल इसकी धरती लाल है इस वज़े से इसे लाल ग्रह भी बोला जाता है वैग्यानिक मंगल ग्रह के बारे में जानने के लिए बड़े ही उत्सक हैं क्योंकि वैग्यानिक कहीं न कहीं ये अनुमान लगाते हैं कि मंगल ग्रह हमारा पास्ट है वैग्यानिक मानते हैं कि अतीत में मंगल की धर्ती पर जीवन फला फूला होगा मंगल की धर्ती पर भी सागर मौजूद थे नदियां मौजूद थी इसका खुद का एक एटमोसफेर था लेकिन आज ये ग्रह वीरान और बंजर पड़ा है आज वैग्यानिक इस ग्रह पर सूचम रूप में ही सही बैक्टिरिया के रूप में जीवन खोजने में जुटे हैं और वैग्यानिक इस ग्रह पर भविस्या में बस्तियां बसाने की सोच रहे हैं अगर हम मंगल पर आए हैं तो हम इसे कैसे मिस कर सकते हैं ये है ओलंपस मौंस एक प्राचीन ज्वाला मुखी मंगल की धर्ती पर ज्वाला मुखी से बना ये पहाड प्रिथफी की सबसे उची चोटी माउंट एवरेज से भी लगबग तीन गुना उचा है और ये हमारे सॉल बैल्ट में प्रवेश कर रहे हैं जो कि मंगल और ब्रसपती ग्रह के बीच मौझूद है इसमें मौझूद हैं बड़ी-बड़ी और विशाल का चट्टाने जो कि सूर के चारों और घूम रही हैं इस एस्ट्रॉइड बैल्ट में इतनी बड़ी-बड़ी चट्टाने जो जाएं तो इन से एक बड़े ग्रह का निर्माड हो सकता है इस बैल्ट में इतने बड़े-बड़े ऐस्ट्रॉइड मौझूद हैं कि इन पर एक बड़ा सहर बसाया जा सके जैसा कि हम जानते हैं कि साड़े-चार बिलियन साल पहले हमारे सौर मंडल में ग्रह बने लेकि जूपीटर की हाई ग्रैविटी ने एस्टरोइड बेल्ट के एस्टरोइड को प्लानेट नहीं बनने दिया जूपीटर हमारे सौर सिस्टम का सबसे बड़ा प्लानेट है और इसके धेर सारे चंद्रमा है ये इतना बड़ा है कि हमारे सौर सिस्टम के अन्य सभी जूपीटर एक गैसिय प्लानेट है इस वज़े से इसकी सता प्रित्वी की तरह ठोस नहीं है अगर आप जूपीटर की सता पर उतरे तो आप इसकी सता पर खड़े नहीं हो सकते बलकि सीधे इसके अंदर चले जाओगे जूपीटर जितना वॉयलेंट और विनास्कारी है वह ही इसके चंद्रमा जीवन के पनपने के लिए आइडियल साबित होते हैं जूपीटर के दरजनों चंद्रमाओं में से एक है यूरोपा जो कि पूरी तरह बर्फ की मोटी चादर से ढखा हुआ है वैग्यानिक मानते हैं कि यूरोपा की सता पर जमी हुई बर्फ के नीचे पानी तरल रूप में मौजूद है इस पर पानी का तरल रूप में होना जीवन के होने की संभावनाओं को बढ़ा देता है हमारे सौलर सिस्टम में दरजपती ग्रे के चंद्रमा यूरोपा पर वैग्यानिक जीवन होने की प्रबल संभावनाएं जताते हैं हमारा अगला पड़ाओ है हमारे सौर मंडल का सबसे खुपसूरत प्लानेट सैटर्ण शनी ग्रे के चल्ले इसकी सुन्दरता में चार चांद लगाते हैं जोकि सकी सता से लाखों किलोमिटर उपर तक फैले हैं शनी ग्रे को अपने सौलर सिस्टम माना जाता है यह है शनी ग्रे का एक च सागर मौझूद हैं यह चंद्रमा देखने में लगबग प्रित्वी की ही तरह है लेकिन इस पर जो नदियां और सागर हैं वो पानी के नहीं बलकि लिक्विड नैचुरल गैस के हैं अगर हम किसी भी तरह इस नैचुरल गैस को प्रित्वी पर ला पाएं तो यह इतनी जाद है कि हजारों सालों तक यह हमारे शहरों को रोसन कर सकती है वैग्यानिक अनुमान लगाते हैं कि अर्बों साल बाद जब सूर्य गर्माने लगेगा और एक रेड जाइंट बन जाएगा तब टाइटन हैबिटेबल जोन में होगा उस समय टाइटन पर प्रित्वी जैसी पर आगे बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे प्रित्वी हमारी आँखों से ओजल होती जाएगी हमारा अगला पड़ाओ है यूरेनस प्राचीन समय में यूरेनस और नेप्चियून के बारे में कोई भी जानकारी नहीं थी जब तक कि टेलिस्कोप का अविस्कार नहीं हुआ हमा जाते हैं कвेपर बेल्ट में, जो पिछली एसरोड बेल्ट से 20 गुना चोड़ी और 200 गुना ज़ादा फैली है। ग्रहों की लिष्ट से बे दखल किया जाने वाला प्लूटो भी इसी क्वेपर बेल्ट का सदस्य हैं, क्वेपर बेल्ट में एसरोड बेल्ट से भी जादा बड़े बड़े अब्जेक्ट्स मौजूद हैं जिनकी खुद की ग्रैविटी की वजए से इनके चंद्रमा भी हैं चलिए क्वेपर बैल्ट को पार करके आगे चलते हैं हमारी प्रित्वी से 13 बिलियन किलोमीटर दूर ये है सूरे से सबसे दूर मौजूद अब्जेक्ट सै बाहर का रुख करते हैं अभी हम इंटर स्टेलर स्पेस में प्रवेश कर चुके हैं देखे देखिए अंतरिच की गहराई में ये कह ट्रेवल कर रहा है ओ ये तो वॉजर वनी स्पेसक्राफ्ट है यही तो एकलोता स्पेसक्राफ्ट है जो कि इंसानों द्वारा बनाई चलिए अपनी यात्रा को और आगे बढ़ाते हैं अभी हम अपने सॉलर सिस्टम की हदों से इतने दूर आ चुके हैं कि यहां से हमारा सूर्य एक आम तारे की तरह दिखाई दे रहा है लेकिन इतनी दूर से भी इसकी ग्रैविटी को मैसूस किया जा सकता है क्योंकि अर्ब प्रित्वी पर ज्यादा तर पानी कॉमेट्स के द्वारा ही आया है पैंस पर्मिया थियोरी के अनुसार प्रित्वी पर जीवन कॉमेट्स के द्वारा ही धर्थी पर आया अंतरिच में तैर रही इन छोटी छोटी बरफिली चट्टानों में जीवन सूच में रूप में ब ग्रैविटी कमजोर पढ़ने लगती है जिस वज़े से इसके बाद सूरज का खिंचाव बहुत कम रह जाता है अब यहां से आगे की यात्रा एक अन्नौन और रहस्यमेई स्पेस महोगी जहां घुप अंधेरा है यहां इतना अंधेरा है कि हम अपनी आखों से भी कुछ भी नहीं देख पाएंगे यहां देखने के लिए हमें इंफ्रा रेड विजन की जरूरत पड़ेगी हम अपनी प्रिथवी से बहुत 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 दूर आ चुके हैं लेकिन ब्रंबांड के सापेक्ष में यह हमारा एक मामूली सा स्टेप है यहां से हमें चारों और तारे दिखाई दे रहे हैं लेकिन अभी हम सबसे नजदी की तारा मंडल की ओर बढ़ रहे हैं यह हमारा पड़ोसी सॉलर सिस्टम यह हमसे इतना दूर है कि हमारे सूरे के प्रकास को इस तारा मंडल तक पहुंचने में 4.3 सालों का वक्त लगता है इस तारा मंडल का नाम ह अलफा सेंटोरी इस तारा मंडल में 3 तारों का समूव है जिनमें अलफा सेंटोरी A और अलफा सेंटोरी B तारे आपसमा बाइनरी स्टार सिस्टम के तहद जोड़े हुए हैं इस तारा मंडल में प्रॉक्सिमा सेंटोरी B नामग ग्रह मौजूद है जो प्रित्वी की ही त जीवन लेकिन अभी इसमें अर्बौन सालों का वकत लगेगा वैल अपनी यात्रा को आगे बढ़ाते हैं अभी हम प्रित्वी से 20 प्रकास वर्स दूर आ चिक्वे हैं और अभी हम ऐसे तारा मंडल से होकर गुजर रहे हैं जिसका जन्म हमारे सॉलर सिस्टम के साथ ही हुआ था इस तारे का नाम है ग्लीज 581 और इसकी सबसे बड़ी खास बात ये है कि इस तारे का चक्कर लगा रहा है एक ऐसा ग्रह जो हमारी प्रिथवी से बिलकुल मेल खाता है और इस ग्रह पर एलियन सिवलाइजेशन होने की प्रबल संभावना है वैसे तो हमारी मिलकीवे गैलक्सी में अर्बों तारे हैं जिनकी यात्रा करना तो दूर उनको पूरे जीवन का आल में गिनना भी संभव नहीं है तो चलिए अपनी यात्रा को आगे बढ़ाते हुए मिलकीवे गैलक्सी से बाहर निकलते हैं यह है हमारी मिलकीवे गैलक्सी जो अर्बों तारों का घर है जिन में से हमारा सूरे भी एक है यह गैलक्सी इतनी विशाल है कि अगर इसके एक छोर से प्रकास्ट ट्रेवल करें तो लाइट को भी इसके एक छोर से दूसरे छोर तक पहुंचने में एक लाख पांच सालों का समय लगेगा लेकिन ब्रह्मान में मौझूद बड़ी विशालकाई गैलक्सियों के सामने हमारी गैलक्सी कुछ भी नहीं यूनिवर्स में मिलकी वेसी भी कई गुना बड़ी गैलक्सियां मौझूद हैं तो चलिए अपने सॉलर सिस्टम और अपनी गैलक्सी को जिसमें हमारी गैलक्सी मिलकी वे और अन्य पड़ोसी गैलक्सियां मौझूद हैं गैलक्सियों के इस छोटे से जुन्ड को लोकल ग्रुप बोला जाता है गैलक्सियों का ये लोकल ग्रुप दस मिलियन प्रकास वर्स में फैला हुआ है जैसे जैसे हम अपनी यात्रा को आ वो है vergo super cluster इसी vergo super cluster में हमारी गैलेक्सियों का local group भी शामिल है और हमारी गैलेक्सियों का local group इस छोटे से patch में है अभी हम अपने घर से इतने दूर आ चुके हैं कि यहांसे हम अपने सूर्य के तो चोड़ो यहां तक यह अपनी galaxy को भी छोड़ो हमारी गेलक्षियों का लोकल ग्रूप ही एक छोटे से पैच के समान दिखाई दे रहा है कितना विशाल है ना वर्गो सुपर क्लेस्टर इस वर्गो सुपर क्लेस्टर में 100 से ज़्यादा गेलक्षियों के लोकल ग्रूप सामिल है और ये 110 million प्रकास वर्स में फैला हुआ है चलिए अपनी यात्रा को और आगे बढ़ाते हैं अरे ये क्या? जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जा रहे हैं वैसे वैसे हमें वर्गो सुपर क्लेस्टर जैसे अनगिनत सुपर क्लेस्टर दिखाई दे रहे हैं इस सुपर क्लेस्टर के समूग को नाम दिया गया है लैनिया केया सुपर क्लेस्टर और हमारा वर्गो सुपर क्लेस्टर यहां पर है एक छोटे से पैच के समान जिसमें हमारी गैलेक्शियों का लोकल गृप एक डॉट की तरह भी दिखाई नहीं दे रहा यह लैनिया केया सुपर क्लेस्टर 520 मिलियन प्रकास वर्च में फैला हुआ है जिसमें लाखों वर्गो सुपर क्लेस्टर जैसे सुपर क्लेस्टर मौझूद है चलिए अपनी यात्रा को और आगे बढ़ाते हैं जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जा रहे हैं वैसे वैसे लैनिया केया सुपर क्लेस्टर भी छोटा होता जा रहा है और इतनी दूर से देखने पर लैनिया केया सुपर क्लेस्टर भी एक छोटे से पैच की तरह दिखाई दे रहा है ओ माई गॉड मेरा तो दिमागी घूम गया खेर अपनी यात्रा को और आगे बढ़ाते हैं ये है हमारा आपजर्वेबल यूनिवर्स जिसमें हमारा लैनिया के सुपर क्लेश्टर एक छोटे से डॉट की तरह मौजूद है लेकिन क्या यही हमारी यात्रा खत्म हो जाती है क्या इतना ही बड़ा है ब्रह्मांड वैल जैसा कि मैंने अभी बोला ये है अपजर्वेबल यूनिवर्स यानि ग्यात ब्रह्मांड ब्रह्मांड के बारे में हम जो भी जानते हैं वो केवल यहीं तक जानते हैं हो सकता है कि ब्रह्मांड का विस्तार आगे भी हो जो अनन्त तक चलता जा रहा हो लेकिन वहां से हम तक कोई प्रकासी नहीं पहुँच पा रहा हो जिससे हमें अब्जर्वेबल यूनिवर्स के बाहर का भी पता चल सके वैग्यानिक ये भी अनुमा लगाते हैं कि हो सकता है कि हमारे यूनिवर्स जैसे असंग के यूनिवर्स और मवजूद हो सकते हैं जिन में हमारा ये ब्रह्मांड एक विशाल सागर में एक छोटी सी बूंद के समान हो खेर मल्टिवर्स यानि एक से ज़्यादा ब्रह्मांडों का अस्तित्व है कि नहीं ये कोई नहीं जानता और ना ही हमारे पास मल्टिवर्स यानि महा ब्रह्मांड के कोई सबूत हैं लेकिन ये तो ताय है कि Observable Universe ही ब्रह्मांड का अंत नहीं हो सकता, इसके बाहर भी कुछ न कुछ मौजूद है, जिसका हमें कोई भी ग्यान नहीं, लेकिन वो क्या हो सकता है? हो सकता है कि हमारा Observable Universe भी महा ब्रह्मांड में एक छोटे से पैच के समान हो? वेल दोस्तों आपकी ब्रह्मांड के आखरी छोट तक की यात्रा कैसी रही? प्लीज कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, अगर आपको ये वीडियो पसंद आये हो तो इसे लाइक करें और ऐसे ही मजेदार वीडियोज के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आई कॉन दपाएं